हेलो एब्रीवन वेल्कम बैक तो माई चैनल वंस अगेन और आप लोगों को अफिस्स वागत है और आज मैं आप लोगों शाद इस प्रोड़ाइक के बारे में डिटल शेयर करूंगी उसका नाम है वाव स्कीन साईं एल अफिर जेल है तो सबसे पहले जो मैं करती हूं इसा सकर्ण का गजिगा जैकर और आप लोगों को दिखा दी अब आप देख सकते हो कि इस एक प्रास्टेफिंर भाव रागहेरँ पहले में इसकी consistency जो है दिखा देती हूँ तो आप देख सकते हो इस तरह का कुछ consistency में यह मिलता है कोई color नहीं है तो इसके बारे में बहुत लोगों ने मुझे कहा के aloe vera को लेकर आप कोई details वीडियो बगेरा लेर के आओ इसके लिए मैंने वाओ का aloe vera gel लिया है तो aloe vera gel क्या होता देखिए aloe vera gel ऐसी जिल है जो आपके sensitive skin में भी काम करता है लेकिन अगर aloe vera gel pure है तो आपके sensitive skin में काम नहीं करता opposite काम करता है तो बहुत से लोगों ने इसका जो feedback है यह दिया है कि इसे use करते ही उनके skin में redness आगया है leeching आगया है pimple आगया है तो मैं भी उनमें से एक हूँ यह aloe vera gel मुझे बहुत पसंद है क्योंकि मैंने इसे hair पे ट्राइ किया है skin पे ट्राइ किया है लेकिन मैंने जब इसे first week पे use किया था तो मेरे skin में मेरे face पे बहुत सारे pimple आ गया था लेकिन धीरे-धीरे मैंने जब इसे use करनी लगी जब यह मेरे skin में सूट हो गया तब मुझे कोई भी pimple का दिक्कत नहीं आया और सबसे अच्छी बात यह है कि मेरे skin में जो tan था वो भी इससे remove हो गया वो भी time तक बहुत time तक मैंने इसे use किया है धीरे-धीरे से यह काम करता है तो मैं आप लोगों को suggest यही करूँगी कि अगर आपके skin बहुत जादा sensitive है अगर आपके skin में बहुत जादा pimple की problem है या इचिंग की redness की रैशिश की तो आप इस एलवेरा जिल को avoid कीजिए या कोई भी डॉक्टर से सला लीची तो दूसरी बात यह है कि आप लोगों को अभी मैंने consistency है जो दिखाया है कि कोई color नहीं है आप देख सकते हैं कोई color नहीं है देखिए pure एलवेरा का कोई भी color नहीं ह होता कोई color नहीं होता pure एलवेरा का मार्केट में बहुत सारे ब्रैंड के अलवेरा जिल मिलता है लेकिन वाव स्कीन साइंस ने जो एलवेरा जिल लॉंच किया है वो सच में 100% pure एलवेरा जिल है इसमें कोई smell भी नहीं है कोई भी smell नहीं है आप जब कोई एलवेरा था किया था तो मेरी हेर जो है बहुत है वो स्टिक जैसी हो गई थी द्राइ हो गई थी तो कुछ टाइम के बात वो नॉर्मली वालों में एब्सॉर्फ हो ही जाता है तो उससे भी आप लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं होगी डेंडर पे भी यह बहुत अच्छा काम कर लेता है तो आप लोगों कोई सारी डाउस मैंने क्लियर कर दिया है अगर फिर भी कोई सवार आपके मन में हो तो आप मुझे मैसेज करके पूछ सकते हो और मेरी कोई भी आईड़ी पी मैसेज कर सकते हो और अज के लिए भी इत नहीं मिलते अगले एक नियू प्रोडेक्ट की डि की